अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ पे जो रेड कलर का बटन है इसे दबाने के बाद हम आप सब्सक्राइब कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इस बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा और यहाँ पे टिक कर लीजिएगा send me all notification for this channel, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए।
नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ अलग अलग तरह की technews, रूमर्स और लीक्स वगैरह। मैं हूं सुमित डेरा, आप सभी का स्वागत है Tech Era 4U की hindi Technews में। दोस्तों यहाँ पे जो पहली खबर जो निकल के आ रही है वो है स्मार्टफोन से रिलेटेड, जो कि इंडिया में लॉन्च किया गया है। ये कंपनी है Techno mobile. इस कंपनी ने अपने कुछ नए स्मार्टफोन्स इंडिया में लॉन्च कर दिए हैं। और दोस्तों इसके बारे में आपने, अगर मैं कहूँ तो पहले इसके स्मार्टफोन इस कंपनी के बारे में आपने बिल्कुल नहीं सुना होगा। तो ये एक नई कंपनी इंडिया में एंटर की है और इसने कुछ इस तरीके से स्मार्टफोन लॉन्च किया है जिसका नाम है i3, i3 Pro, i5, i5 Pro, i7, इस तरीके से कुछ स्मार्टफोन इसने लॉन्च किए हैं। और इसका जो सबसे जो चीपेस्ट स्मार्टफोन है वो है i3, जिसकी कीमत शुरुआती कीमत रखी गई लगभग 7,990 रुपए के आसपास। और जो सबसे महंगा वाला इसका जो फोन है वो है i7 और इसकी कीमत रखी गई लगभग 14,990 रुपए के आसपास। अगर हम इसके i3 और i3 Pro के कुछ फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 5 इंच का HD display और इसमें आपको MediaTek का एक प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और 2 GB की रैम देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ जो i3 Pro है उसमें आपको दोस्तों देखने को मिल जाएगा 3 GB की रैम और 16 GB की इंटरनल स्टोरेज इन दोनों ही स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाएगी। 128 GB तक इसे आप एक्सपेंड कर सकते हैं और ये दोनों ही स्मार्टफोन ड्यूअल सिम होने वाले हैं। इसी के साथ बैटरी का अगर हम बात करें तो 3050 mAh की ये बैटरी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। और जो इसमें प्राइमरी कैमरा रखा गया है दोनों ही स्मार्टफोन में आपको सेम मिलता है, 8 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस आपको क्वाड LED flash के साथ ये कैमरा मिलने वाला है। और इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का ही आपको सेल्फी के लिए इसमें आपको कैमरा देखने को मिल जाएगा। वाईफाई, ब्लूटूथ, 4G, VoLTE वगैरह का आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और रही बात इसके थोड़े मिड रेंज की, अगर हम फोन की बात करें i5 और i5 Pro, तो इसमें आपको जो स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाती है वो आपको कुछ इस तरह की मिलेंगी कि आपको इसमें 5.5 इंच का HD display देखने को मिल जाएगा, 2 GB की रैम और 16 GB का इंटरनल स्टोरेज आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप 128 GB तक माइक्रो SD card से बढ़ा सकते हैं। इसमें आपको 4000 mAh की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। इसमें कुछ रिपोर्ट्स में निकल के आया इसमें कुछ रॉकेट चार्जिंग सपोर्ट वगैरह देखने को मिल जाएगा, जो इनका जो भी टर्म हो या टेक्नोलॉजी जो भी इनने यूज किया है। और i5 जो हेडसेट है इनका, इसमें आपको 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिल जाएगा, मगर इसमें आपको हर जगह क्वाड LED flash वगैरह देखने को मिल जाएगा। और जो रियर कैमरा और जो इसमें सेल्फी के लिए आपको इसमें जो कैमरा मिलता है वो आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ जो i5 Pro है उसमें आपको 3 GB की रैम देखने को मिल जाएगी और 32 GB का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। दोनों स्मार्टफोन में आपको 4G VoLTE वगैरह का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और इसके जो टॉप एंड मॉडल है जो इंडिया में लॉन्च किया गया है उसके स्पेक्स कुछ इस तरीके की, इसमें भी आपको 5.5 इंच का फुल HD display मिल जाएगा IPS LTPS display आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। 4 GB की रैम मिलेगी, मीडियाटेक का प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाएगा, 32 GB की इंटरनल स्टोरेज मिलेगी और जो रियर कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का PDAF के साथ, और इसमें आपको जो फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलेगा वो इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.0 रहेगा। LED flash वगैरह के साथ भी ये स्मार्टफोन आता है। और इसमें आपको 4000 mAh की बैटरी मिलेगी। वही इसमें आपको रॉकेट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। कनेक्टिविटी में डुअल सिम, 4G VoLTE वगैरह वगैरह का सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगली खबर की अगर हम बात करें तो वह है Andy Rubin smartphone के बारे में। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता ही होगा Andy Rubin smartphone के बारे में मैं ऑलरेडी कुछ पिछली कुछ technews आप देख सकते हो, उसमें भी मैंने इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी थी। तो अब जो लीक्स निकल के आ रहे हैं उसके मुताबिक इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल सकता है स्नैपड्रैगन 835 का प्रोसेसर और 4 GB की आपको इसमें रैम देखने को मिल सकती है। और भी जो रिपोर्ट्स निकल के आ रही है उसके मुताबिक आपको इसमें 5.5 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। इस तरह की कुछ रिपोर्ट्स और रूमर्स निकल के आ रही है। और जो प्रोसेसर होने वाला है स्नैपड्रैगन का 835 वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा ऑक्टा कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज का। अगर ये सही होता है तो काफी हद तक इसी तरीके से कुछ स्पेक्स आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं। इंटरनल स्टोरेज हो सकती है 16 GB और 4 GB RAM का सपोर्ट। इसके साथ कुछ रिपोर्ट्स इस तरफ भी इशारा करिए कि इसमें आपको 6 GB का रैम भी देखने को मिल सकता है। एंड्रॉइड 7.2 नोगाट का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा और 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा हो सकता है आपको इसमें देखने को मिल जाए। और इसका जो कैमरा है दोनों ही आगे और पीछे, दोनों ही फ्रंट और सेल्फी के लिए जो कैमरा मिलता है वो आपको इसमें 4K recording वगैरह करते हुए देखने को का सपोर्ट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल सकता है। अगली खबर की अगर हम बात करें तो एक लीक निकल के आ रही है Xiaomi Mi Max 2 के बारे में कि उसमें आपको हो सकता है उसके केस से कुछ लीक्स निकल के आ रही है कि उसमें आपको हो सकता है देखने को मिल जाए USB Type-C का सपोर्ट, यानी कि उसमें आपको हो सकता है देखने को मिल जाए USB Type-C का पोर्ट। इस तरह की कुछ लीक्स और रूमर्स निकल के आ रही है। अगली अगर हम खबर की बात करें तो दोस्तों वो कुछ सर्वे से रिलेटेड आ रही है, वो भी BHIM app से रिलेटेड। तो कुछ सर्वे इस तरफ क्लेम कर रहे हैं कि मतलब बता रहे हैं हमको कि 40% पीपल्स जो है, मतलब 40% लोग जो रूरल इंडिया में रहते हैं, रूरल एरियाज में रहते हैं इंडिया के, उनको BHIM app के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। इस तरह की कुछ रिपोर्ट्स निकल के आ रही है। अगली खबर की अगर हम बात करें तो दोस्तों वो है जियो से रिलेटेड। तो दोस्तों अब जियो आपको फिर से देने वाला है 168 GB तक का फ्री 4G data, मगर वो सिर्फ दोस्तों अगर आपके पास वीवो का फोन है तो आप इस डाटा को अवेल कर सकते हैं। यानी इस जो भी इनका जो गेम वगैरह है, यानी कि वीवो क्रिकेट मेनिया जो भी गेम वगैरह जो भी इसकी प्रोसेस है उसमें आप हिस्सा ले सकते हैं अगर आपको पास वीवो का स्मार्टफोन है तो। अगली खबर की अगर हम बात करें तो दोस्तों Amazon Fire TV जल्दी हो सकता है इंडिया में लॉन्च, इस तरह की कुछ न्यूज और रिपोर्ट्स निकल के आ रही है। और अगर हम इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं, हो सकता है ये 1999 रुपए के आसपास इसकी प्राइसिंग हो सकती है इंडिया में। अगली खबर की अगर हम बात करें तो वह है Videocon Delite 11 plus smartphone के बारे में, जो कि 4G VoLTE support करता है। इसमें आपको स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाता है 5800 रुपए के आसपास। और अगर हम इसके टेक्निकल स्पेक्स की बात करें दोस्तों, आपको इसमें ड्यूअल सिम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और इसकी कीमत तो मैंने बताई दी है 5800 रुपए। और 2 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा, 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 3000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी, 4G VoLTE वगैरह का सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और बाकी स्पेक्स की अब क्या बात करें, वो कुछ ऐसे ही नॉर्मल से सिंपल से आपको इसमें स्पेक्स देखने को मिल जाएंगे। और अगली खबर की अगर हम बात करें तो वह लेनोवो की तरफ से निकल के आ रही है। तो लेनोवो का एक लैपटॉप आ चुका है, Lenovo Miix 510, जो कि 2-in-1 Windows 10 laptop है। और इसकी अगर हम शुरुआती कीमत की बात करें तो इसमें आपको 53,990 रुपीज के आसपास ये लैपटॉप देखने को मिल जाएगा। इसमें भी आपको i3 और i5 इस तरीके से दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। और i5 वाला लगभग टैक्स वैक्स मिला के 79,890 रुपीज के आसपास हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मैं उस उम्मीद आपसे जल्दी मिलूंगा इसी तरह से टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अगले वीडियो में। Take care for you से।
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh.